दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बिहार के टॉप बड़ी न्यूज़ को देखेंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक ज़रूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आप बिहार के किस ज़िले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से। बड़ी खबर में देखिए, होली से पहले बड़ा झटका, एलपीजी सिलेंडर के दाम पचास रुपये बढ़े, कॉमर्शियल सिलेंडर में भी साढ़े तीन सौ रुपये महँगे। जी हाँ देखिए, मार्च के पहले दिन ही देश के निवासियों को महँगाई का बड़ा झटका लगा है। अब उनके घर के बजट में इजाफा होना तय हो गया है। अब मार्च महीने की शुरुआत होने के साथ ही घरेलू एलपीजी सिलेंडर के दाम पचास रुपये बढ़ गए हैं। अब राजधानी पटना में घरेलू एलपीजी सिलेंडर में पचास रुपये का इजाफा हो गया है। होली से पहले इससे बड़ा झटका माना जा रहा है। दरअसल मीडिया एजेंसी के मुताबिक 14.2 किलोग्राम वाले घरेलू एलपीजी सिलेंडर के दाम में 50 रुपये बढ़ाए गए हैं। वहीं 19 किलोग्राम वाले कॉमर्शियल सिलेंडर के दाम में साढ़े तीन सौ दशमलव पचास रुपये का इजाफा किया गया है। आपको बताते चले कि इस नई कीमतों में बढ़ोतरी के साथ ही अब राजधानी पटना में अब घरेलू गैस की कीमत पटना में बारह सौ एक रुपये की हो गई है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में आज से दाखिल खारिज की नई व्यवस्था लागू, पहले आओ पहले पाओ व्यवस्था शुरू। जी देखिए, बिहार में दाखिल खारिज की एक मार्च से नई व्यवस्था लागू हो गई है। सूबे के सभी पाँच सौ चौंतीस अंचलों में अंचल अधिकारी और राजस्व अधिकारी दाखिल खारिज के मामले निपटाएँगे। यही नहीं, दाखिल खारिज में पीपो का पालन अनिवार्य कर दिया गया है, यानी कि फ़र्स्ट इन फ़र्स्ट आउट, यानी कि पहले आए पहले आवेदन का निपटारा पहले करना होगा। आवेदन का निपटारा क्रम अनुसार करना अनिवार्य होगा, किसी सूरत में यह क्रम नहीं तोड़ा जा सकेगा। अभी यह व्यवस्था पायलट प्रोजेक्ट के तहत पाँच अंचलों में चल रही थी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दाखिल खारिज की नई व्यवस्था के तहत अंचल अधिकारी और राजस्व अधिकारी के बीच कार्य का बंटवारा हल्का के अंक के आधार पर होगा। सम संख्या वाले हल्का का काम राजस्व अधिकारी करेंगे तो विषम संख्या वाले हल्का के दाखिल खारिज का काम अंचल अधिकारी के जिम्मे होगा। इसके तहत निहित प्रावधान के अधीन राजस्व अधिकारी को अंचल स्तर दाखिल खारिज याचिकाओं के निष्पादन के लिए अंचल अधिकारी की शक्ति प्रदान की गई है। बड़ी खबर में देखिए, जहरीली शराब से मौत पर नीतीश का यू टर्न, पीड़ित परिवार को मुआवजा देने के लिए सर्वदलीय बैठक बुलाएँगे। पहले कहा था जो पिएगा वो मरेगा। जी हाँ देखिए, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अब जहरीली शराब से होने वाली मौत के बाद मुआवजे को लेकर यू टर्न मार लिया है। जहरीली शराब से मारने वालों को मुआवजा देने से अब साफ इंकार करने वाले नीतीश कुमार ने कहा कि अब इस पर विचार करेंगे। नीतीश कुमार ने कहा कि इस मसले पर वे सर्वदलीय बैठक बुलाएँगे। बता दें कि जहरीली शराब से मौत के मसले पर नीतीश कुमार का बहुत चर्चित जवाब था, जो पिएगा वो मरेगा। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के तीन जिलों में खुलेंगे नए मेडिकल कॉलेज, आईजीआईएमएस और पीएमसीएच में बढ़ेगी सुविधा। जी हाँ देखिए, वित्त मंत्री ने यह ऐलान किया है कि अब राज्य के अंदर भोजपुर, बक्सर और बेगूसराय में नए मेडिकल कॉलेज खोले जाएँगे। वित्त मंत्री ने कहा कि नौ जिलों में मेडिकल कॉलेज और अस्पताल का काम चल रहा है। इसके अलावा राज्य के इक्कीस सदर अस्पतालों को 580 करोड़ रुपए की लागत से मॉडल अस्पताल बनाया जाएगा। इसके साथ ही बिहार के नए मेडिकल यूनिवर्सिटी के लिए पटना में आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय में जगह दी गई है। इसके साथ ही पूर्णिया, छपरा, पश्चिमी चंपारण, मधुबनी, वैशाली, सिवान, जमुई और सीतामढ़ी में नए मेडिकल कॉलेज और अस्पताल का निर्माण कार्य चल रहा है। वहीं पटना के आईजीएमएस में 1200 बेड की क्षमता बढ़ाई जा रही है। वहीं पीएमसीएच में पाँच हज़ार छह सौ बासठ बेड के अस्पताल के रूप में विकसित किया जा रहा है। इसके लिए 5,540 करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई है। बड़ी खबर में देखिए दरभंगा एयरपोर्ट बनेगा और शानदार, नीतीश सरकार ने दी अठहत्तर एकड़ जमीन, जल्द शुरू होगा निर्माण। जी देखिए दरभंगा एयरपोर्ट पर आधुनिक सिविल एनक्लेव के निर्माण, रनवे के विस्तार और नाइट लैंडिंग सुविधा की स्थापना के लिए एयरपोर्ट अथॉरिटी द्वारा राज्य सरकार से मांगी गई कुल अठहत्तर एकड़ जमीन से शेष भूमि के अधिग्रहण की प्रक्रिया भी जिला प्रशासन द्वारा पूरी कर ली गई है। दरभंगा एयरपोर्ट के लिए दो किस्तों में भूमि अधिग्रहण पर राज्य सरकार द्वारा तीन सौ बयालीस दशमलव तैंतालीस करोड़ रुपये से अधिक राशि खर्च की गई है। जल संसाधन सह सूचना एवं जनसंपर्क मंत्री संजय कुमार झा ने दरभंगा एयरपोर्ट के लिए भूमि अधिग्रहण की प्रक्रिया पूर्ण होने पर खुशी जाहिर करते हुए इसके लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के प्रति आभार व्यक्त किया और उम्मीद जताई कि दरभंगा एयरपोर्ट पर नई सुविधाओं का निर्माण अब जल्द शुरू होगा। बड़ी खबर में देखिए बहत्तर साल के हुए नीतीश कुमार, पीएम मोदी, लालू समेत कई नेताओं ने दी बधाई। जी देखिए बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का कल जन्मदिन था। इस मौके पर नीतीश कुमार को देश भर से बधाई देने वालों को तांता लग गया। पीएम मोदी ने भी नीतीश कुमार को ट्वीट करके जन्मदिन की बधाई दी और उनकी लंबी उम्र की कामना की। पीएम मोदी ने लिखा कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी को जन्मदिन की हार्दिक बधाई। मैं उनके लंबे समय और स्वस्थ जीवन की कामना करता हूँ। पीएम मोदी की ओर से मिले बधाई संदेश का जवाब देते हुए नीतीश कुमार ने अपने ट्वीट में लिखा कि माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को धन्यवाद एवं आभार। आपकी ओर से मिली शुभकामनाओं के लिए आपका नमन और अभिनंदन। इसके साथ ही आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने भी नीतीश कुमार को जन्मदिन की बधाई दी। लालू ने ट्वीट करके लिखा कि हमारे पुराने मित्र छोटे भाई बिहार के माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को जन्म दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आपके सफल स्वास्थ्य और दीर्घ आयु जीवन की मंगल कामना करता हूँ। बड़ी खबर में देखिए बिहार में आज से होगा गर्मी का दौर शुरू, मार्च में ही होगा तपिश का एहसास। जी देखिए बिहार समेत देश के कई राज्यों में मार्च से ही गर्मी का असर शुरू होने वाला है। इस साल मई महीने तक सामान्य से ज्यादा गर्मी पड़ने की आशंका है। इस दौरान तेज गर्म हवाएं भी चल सकती है। भारतीय मौसम विभाग ने मंगलवार को पूर्वानुमान जारी किया है। इन संभावित हालात के मद्देनजर केंद्र सरकार ने राज्यों को परामर्श जारी कर गर्मी जनित बीमारियों से निपटने के लिए जरूरी तैयारी करने को कहा है। बिहार में भी पारा लगातार बढ़ता ही जा रहा है। तैंतीस दशमलव दो डिग्री सेल्सियस के साथ शेखपुरा सबसे गर्म शहर बना गया है। वहीं देखिए मौसम विभाग के मुताबिक मार्च से ही मई महीने तक उत्तर भारत में अधिकतम तापमान सामान्य से अधिक रहने की संभावना है।
बड़ी खबर में देखिए, नीतीश ने खोली बड़ बोले शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर की पोल, शिक्षक बहाली का प्रस्ताव भेजा ही नहीं और अखबार में छपवा दिया, हम पता लगाते रह गए। जी हाँ देखिए, बिहार में सातवें चरण के शिक्षक नियुक्ति को लेकर ट्विटर पर घोषणा करने के साथ साथ मीडिया में बयान दे रहे सूबे के शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर की पोल कल नीतीश कुमार ने खोल दी है। विधानसभा में नीतीश कुमार ने कहा कि शिक्षा मंत्री ने अखबार में छपवा दिया कि शिक्षक नियुक्ति की नियमावली बनाने का प्रस्ताव हमने भेज दिया है। मैं पता लगाते ही रह गया, लेकिन कैबिनेट में कोई प्रस्ताव आया ही नहीं था। अखबार में भी यह छपवा दिया कि शिक्षा मंत्री चाहते हैं कि शिक्षक नियुक्ति का प्रस्ताव कैबिनेट के पास हो, लेकिन सरकार ने पास नहीं किया, जबकि ऐसा कोई प्रस्ताव सरकार के पास आया ही नहीं है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार के शिक्षा मंत्री ने फरवरी महीने में दो दफे शिक्षक नियुक्ति की नियमावली की घोषणा ट्विटर पर कर दी थी। पिछले तीन फरवरी को ही उन्होंने ट्वीट करके लिखा था कि सातवां चरण की नियुक्ति होने जा रही है। वर्ष 2023 नियुक्ति का वर्ष होने वाला है। कोई अभ्यर्थी घबराए नहीं, महीना भर के अंदर में नियोजन नियमावली आपके बीच आ जाएगा। सारी मेगा सूची योग्यता और शिक्षक पात्रता परीक्षा के आधार पर बनेगी और जिला प्रशासन के नेतृत्व में बहाली होगी। तो वहीं बुधवार को बिहार विधानसभा में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपने बड़बोले मंत्री चंद्रशेखर के झूठ का पर्दाफाश कर दिया। सदन में बोलते हुए नीतीश कुमार ने कहा कि एक दिन अखबार में देख रहे हैं कि शिक्षा मंत्री ने प्रस्ताव भेजा है, हमको पता ही नहीं था, कैबिनेट में अभी तक आया ही नहीं था, लेकिन अखबार में छप गया कि शिक्षा मंत्री ने कह दिया कि भेजे हैं। अखबार में जब आया तो हमने पूछवाया था कि भाई कहाँ से आ गया। अखबार में में ये छपने लगा कि ये चाहते हैं और हुआ नहीं, जबकि कैबिनेट में आया ही नहीं था। बड़ी खबर में देखिए, मार्च 2025 से पहले शुरू हो जाएंगे पटना मेट्रो के पांच स्टेशन, आवागमन में होगी सहूलियत। जैसे देखिए, बिहार सरकार के बजट 2023-24 में पटना के विकास की रफ्तार अब और तेज होगी। बजट में शहर में कई प्रोजेक्ट के लिए राशि स्वीकृत की गई है, कई प्रोजेक्ट का विस्तार भी किया गया है। पटना में मेट्रो, वाटर ड्रेनेज सिस्टम, शिक्षा, स्वास्थ्य आदि के क्षेत्रों में अधिक सुविधाएं मिलेगी। सड़कों व फ्लाईओवर के निर्माण से आवागमन में सहूलियत होगी। अगले वित्तीय वर्ष में पहले से चली आ रही शुरू होने वाले नए प्रोजेक्ट पर लगभग दस हजार करोड़ से अधिक राशि खर्च होगी। इसमें विकास की रफ्तार भी को गति मिलेगी। वहीं देखिए, अधिकारियों के मुताबिक पटना मेट्रो के एलिवेटेड ट्रैक का निर्माण कार्य तेजी से चल रहा है। पहले चरण में मार्च 2025 तक Pataliputra bus terminal, zero mile, Bhootnath, Khemnichak और मलाही पकड़ी स्टेशन शुरू हो जाएंगे। इसकी लंबाई पाटलिपुत्र बस टर्मिनल से मलाही पकड़ी के बीच करीब छह किलोमीटर की होगी। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में गलवान शहीद के पिता की गिरफ्तारी पर बवाल, राजनाथ ने नीतीश को फोन लगाया, डीजीपी भट्टी ने बनाई जांच टीम। जी देखिए, बिहार के वैशाली जिले में गलवान घाटी में हुई झड़प के दौरान शहीद जवान जय किशोर सिंह के पिता की गिरफ्तारी पर भारी विवाद हो गया। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से बात करके इस मामले पर जानकारी ली है। वहीं बिहार के डीजीपी आर एस भट्टी ने इस मामले को गंभीरता से लेते हुए जांच के निर्देश भी दिए हैं। उन्होंने इसके लिए टीम गठित की है। इस मुद्दे पर बिहार विधानसभा के बजट सत्र के दौरान बुधवार को भारी हंगामा भी हुआ। बीजेपी ने नीतीश सरकार पर शहीद परिवार का अपमान करने का आरोप भी लगाया है। दरअसल मामला यह कि गलवान घाटी में चीनी सैनिकों से लड़ते हुए शहीद हुए जवान जय किशोर सिंह के पिता कपूर सिंह को वैशाली जिले के जदाहा इलाके में पुलिस ने हाल ही में गिरफ्तार कर लिया था। परिजन का आरोप है कि पुलिस ने उन्हें घसीट कर जीप में बैठाया और फिर थाने ले जाकर पिटाई की। शहीद के पिता के खिलाफ एस सी एक्ट में मुकदमा दर्ज है। उन पर आरोप है कि शहीद जय सिंह के स्मारक उन्होंने सरकारी जमीन पर बनवा दिया और रास्ता रोक दिया। देखिए, बिहार में तीन लाख नब्बे हजार पदों पर होगी बहाली, उन्नीस जिलों में मॉडल अस्पताल भी बनेंगे। जी हाँ देखिए, बिहार के वित्त मंत्री विजय चौधरी ने राज्य के वित्त वर्ष 2023-24 का बजट जारी कर दिया है। बजट में नीतीश सरकार ने इस साल तीन लाख नब्बे हजार पदों पर भर्ती की घोषणा की है। इसके साथ ही उन्नीस जिलों के सदर अस्पतालों को मॉडल हॉस्पिटल बनाया जाएगा। राज्य सरकार दस लाख लोगों को रोजगार से जोड़ेगी। वहीं बिहार में इस बार का बजट दो दशमलव इकसठ लाख करोड़ रुपए का है। वहीं देखिए, बिहार में जाति आधारित गणना का काम मई 2023 तक पूरा कर लिया जाएगा। इसके आधार पर समाज के सभी वर्गों के लोगों के विकास की योजना बनेगी। साथ ही हर जिले में अल्पसंख्यक आवासीय विद्यालय खोले जाएंगे। वहीं अप्रैल 2023 से चौथा कृषि रोड मैप शुरू होगा। इसमें दलहन, तिलहन और पोषक अनाज पर विशेष फोकस रहेगा। में देखिए, तलाकशुदा अल्पसंख्यक महिलाओं के लिए तोहफे, गुजारे के लिए दस की बजाय अब पच्चीस हजार रुपये देगी सरकार। जी देखिए, बिहार में तलाकशुदा अल्पसंख्यक महिलाओं को पच्चीस हजार रुपये गुजारा भत्ता दिया जाएगा। अपने बजट भाषण के दौरान वित्त मंत्री विजय चौधरी ने मंगलवार को कहा कि अल्पसंख्यक कल्याण योजना के तहत बिहार सरकार तलाकशुदा अल्पसंख्यक महिलाओं को सहायता राशि के तौर पर पहले दस हजार रुपये देती थी, इसे बढ़ाकर अब पच्चीस हजार रुपये कर दिया गया है। में देखिए, मैट्रिक परीक्षा का मूल्यांकन बुधवार से राज्य भर में बने एक सौ बहत्तर केंद्र। जहाँ देखिए, बिहार बोर्ड द्वारा मैट्रिक परीक्षा का मूल्यांकन बुधवार से शुरू किया जाएगा। मूल्यांकन की सारी तैयारी पूरी कर ली गई है। राज्य भर में एक सौ बहत्तर मूल्यांकन केंद्र बनाए गए हैं। मूल्यांकन केंद्रों पर परीक्षकों का योगदान मंगलवार को किया गया। समय पर मूल्यांकन समाप्त हो सके इसके लिए दो शिफ्ट में मूल्यांकन किया जाएगा। इसके लिए कुल सत्ताईस हजार छह परीक्षक लगाए गए हैं। इसके अलावा ग्यारह हजार सात सौ पचासी एम पी पी और बाईस सौ छत्तीस कंप्यूटर जानकार को मूल्यांकन में लगाया गया है। मूल्यांकन कार्य 12 मार्च तक चलेगा। इसी बीच होली के अवकाश में से 7 से 9 मार्च तक मूल्यांकन कार्य स्थगित रहेगी। में देखिए, बिहार के मरीन ड्राइव पर अब चलेंगे पब्लिक ऑटो। अप्रैल से गांधी मैदान से हाजीपुर तक मिलेगी सुविधा, रेट भी हुआ तय। जी देखिए, पटना की खूबसूरती में शामिल मरीन ड्राइव अब लोगों को जल्दी बड़ी सुविधा देने वाली है। अब को एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए पहले से अधिक सुविधा मिलने वाली है।
दरअसल गांधी मैदान से गंगा पाथवे होते हुए दीघा, सोनपुर और हाजीपुर स्टेशन तक अप्रैल माह से ऑटो का परिचालन किया जाएगा। इसका लाभ पटना और गंगा नदी पर रहने वाले लोगों को मिलेगा। इसके साथ ही दीघा, गांधी मैदान, राजपुरल, बोरिंग रोड, पाटलिपुत्र कॉलोनी सहित अशोक राजपथ से सटे बसी कॉलोनी में रहने वाले लोगों को सोनपुर और हाजीपुर आने जाने के लिए स्टेशन गोलंबर जाकर ऑटो पकड़ने की जरूरत नहीं होगी। इन्हें गांधी मैदान या दीघा से ऑटो मिल जाएगा। इसके साथ ही अब लोगों को मरीन ड्राइव पर भी जाने के लिए प्राइवेट गाड़ियों को उपयोग नहीं करना पड़ेगा, बल्कि अब उन्हें यहाँ जाने के लिए पब्लिक गाड़ियाँ भी मिल जाएंगी। प्रीपेड और शेयरिंग भाड़ा दोनों चलेगा। इसके लिए विभागीय स्तर पर ऑटो चालक से बातचीत हो रही है। प्रशासनिक अनुमति मिलते ही एक अप्रैल से लोगों को सुविधा मिलने लगेगी। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।